नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं मकर लग्न एवं मकर राशि के जातकों के लिए राहु के प्रभाव को लेकर। अब तक हमारी बातचीत मेष से लेकर धनु पर्यंत बारहों भाव में राहु के प्रभाव को लेकर के हो चुकी है। प्रिय दर्शकों, मकर लग्न में राहु सर्वाधिक कारक समझे जाएंगे, कारक माने जाएंगे। ज्योतिष शास्त्र कहता है शनिवत राहु, और सीधी सी बात है शनि की सामान्य राशि में आकर राहु श्रेष्ठ फल प्रदायक बन जाएंगे, इस लग्न में श्रेष्ठ फल प्रदान करने वाले बन जाएंगे। यहां एक बात आपको कहूं कि राहु अगर कुंडली में बलवान हो, बलवान का अर्थ है अंश बल उनके पास बहुत अच्छा हो, 12 से लेकर के 18 अंश के बीच के राहु हो, तो समझ लीजिए कि यही राहु आपको जीवन काल में, अगर आप मकर लग्न और मकर राशि के हैं तो आपके जीवन काल में सभी सुख और सभी फल देने वाले बनेंगे। फिर उस अवस्था में राहु को बल देने के लिए आप राहु का रत्न गोमेद भी धारण कर सकते हैं और आजीवन भी धारण कर सकते हैं। यानी आप ये मुझसे पूछ सकते हैं कि क्या मैं आजीवन राहु का रत्न धारण कर सकता हूं, और तब मैं कहूं कि जी बिल्कुल, आप आजीवन राहु का रत्न धारण कर सकते हैं। लग्न में आइए, अगर आप मकर लग्न के हैं और राशि के, राशि से संबंध जब जब मैं जोड़ूंगा आप लोगों को जान लेना है कि राशि की बात आएगी तो लग्न आपका कोई और हो सकता है। उस अवस्था में राहु का यह प्रभाव आपके लिए श्रेष्ठ होगा, इसमें कोई संशय नहीं कि अगर बात मकर राशि की आए तो चंद्र कुंडली बनाई जाए तो चंद्र कुंडली ऐसी ही बनेगी और चंद्र कुंडली के आधार पर फल लगभग वही होगा जो मैं लग्न के लिए बता रहा हूं। लेकिन लग्न व्यक्ति का व्यक्तित्व है तो राशि व्यक्ति का कहीं ना कहीं 50% उसके व्यक्ति के स्वभाव पर 50% अधिकार राशि का भी होता है। तो राशि से रत्न धारण करने की सलाह तो नहीं दे रहा हूं, सलाह रत्न इत्यादि धारण की जो मैं दूंगा वो लग्न से संबंधित होने वाला है। तो अगर आप मकर लग्न अथवा मकर राशि के हैं और खुद राहु बैठे हों मकर राशि अथवा लग्न में ही, ये बहुत ही श्रेष्ठ फल प्रदायक है, अत्यंत श्रेष्ठ फलदायक है। मकर राशि, ये राशि सम राशि है। सीधी सी बात है, यहां पर ग्रह 0 से लेकर के 6 अंश तक वृद्ध अवस्था में, तो वहीं 24 से लेकर के 30 अंश तक बाल अवस्था में होते हैं। राहु केतु के बारे में बता चुका हूं, ये वक्री ग्रह हैं, उल्टा चलते हैं। फलस्वरूप इनके अंशों की गणना प्रारंभ होती है 30 अंश से लेकर के और फिर ये 0 अंश पर आते हैं। बाकी के ग्रह 0 अंश से प्रारंभ करके 30 अंश पर जाते हैं, राहु और केतु 30 अंश से प्रारंभ करके 0 अंश पर आते हैं। आपको यह देखना है कितने अंशों पर हैं। जैसा कि मैंने कहा, अगर 12 से 18 अंश के बीच के हुए तो आप यूं समझ लीजिए कि आपके जीवन काल में आकस्मिक, अब जरा यहां एक और बात समझिए, शनि पापग्रह हैं, राहु पापग्रह इसलिए है क्योंकि ये छाया है, इनका अपना स्वरूप नहीं है, इनका अपना कोई व्यक्तित्व नहीं, कोई स्वरूप नहीं। तो ये पापग्रह की राशि में आएंगे तो और पाप फल प्रदान करने वाले बनेंगे। तो शनिवत हैं ये, और शनि की राशि में आकर के संपूर्ण रूप से शनि का प्रभाव देने लगेंगे। तो शनि की राशि में शनि के समान फल देने वाला, सीधी सी बात है, एक प्रकार से राहु का ही यह लग्न बन जाएगा। और उस अवस्था में यह जातक को अपनी दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा या जहां भी ये आए वहां पर सब कुछ प्रदान करने वाला होगा, हर सुख देने वाला होगा, बहुत ही शुभ परिणाम देने वाला होगा। अगर यहां बैठे हैं राहु, फिर उस अवस्था में अगर अंश बल इनका बहुत अच्छा है और कहीं आपके शनि भी बलवान हुए तो आप आजीवन राहु का रत्न धारण करिए और आजीवन राहु के रत्न से लाभ उठाइए। यहां बैठे हैं राहु, तो राहु क्या करेंगे लग्न में बैठ करके? राहु लग्न में बैठ करके व्यक्ति के, व्यक्ति को बुद्धिमान बना देंगे, चतुर बना देंगे। समय का लाभ लेना, समय का फायदा उठाना यह व्यक्ति सबसे ज्यादा अच्छी तरह से जानने वाला है। यानी वक्त आने पर अपने आप को बदल ले, कूटनीतिज्ञ हो जाए तो ये राहु करा सकते हैं। यहां पर बैठे राहु की दृष्टि पड़ेगी, मित्र दृष्टि पड़ेगी पंचम भाव पर, फलस्वरूप ज्ञान और संतान के मामले में बहुत श्रेष्ठ, और साथ ही साथ दाम्पत्य भाव पर दृष्टि डालेंगे। मतभेद तो हो, मतभेद तो हो, लेकिन दाम्पत्य जीवन सुखद चलेगा। और वहीं भाग्य भाव पर दृष्टि डाल करके भाग्य की सदैव वृद्धि कराने वाले, जातक को धार्मिक बनाएंगे, तीर्थ यात्रा इत्यादि कराने वाले और पिता के सुखों को दिलाने वाले होंगे। बहुत श्रेष्ठ फल प्रदायक बनेंगे यहां पर राहु। धन भाव में आइए, यह भी शनि की राशि है, यहां पर आकर के बैठे हैं राहु तो कैसा फल देंगे? सीधी सी बात है कि ये भोग एक तरह से देखा जाए तो खाने पीने का विचार द्वितीय भाव से होता है, कुटुंब का विचार होता है, पैतृक संपत्ति का होता है, आंखों का विचार यहां से होता है। लेकिन यहां पर बैठे राहु जातक अगर शनि की राशि में बैठे हैं और शनि भी अच्छी स्थिति में है तो उस अवस्था में कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये राहु बहुत श्रेष्ठ फल प्रदायक बनेंगे। यहां से वो दृष्टि डालेंगे षष्ठम भाव पर तो रोग, रिपु और ऋण इन सबसे जातक को मुक्त कराने वाले, अष्टम भाव पर दृष्टि डाल करके जातक को आकस्मिक धन दिलाने वाले, गुप्त विद्याओं का ज्ञाता बनाने वाले, जातक के कॉमन सेंस को जागृत कराने वाले और कर्म भाव पर दृष्टि डाल करके जातक की पहुंच बहुत ऊपर तक ले जाएंगे। पिता से जातक का मतभेद हो लेकिन फिर भी जातक बहुत ऊंचे पद पर जाने वाला होगा, बहुत उच्च पदस्थ जाए या उसकी पकड़ बहुत दूर तक की हो, यानी कि द्वितीय भाव में बैठा राहु भी बहुत श्रेष्ठ है।
पराक्रम भाव की यदि हम बात करें, अगर कुंडली के तृतीय भाव में आकर के बैठे हो तब तो यहां पर यह गुरु की राशि है, राहु की यह मित्र राशि नहीं, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि लग्न के स्वामी शनि है, फलस्वरूप राहु इस लग्न में सर्वथा कारक है। और यह बात सदैव याद रखिए कि अगर कुंडली में कोई ग्रह कारक हो और वो सर्वथा अकारक भाव में जाकर के बैठ जाए, कुंडली में कोई ग्रह कारक हो और सर्वथा अकारक भाव में भी जाकर के बैठ जाए, तो वो उतना अकारकत्व वाला परिणाम नहीं देता जैसा कि बाकी के वो अकारक लग्न में देता है। यानी यहां पर बैठे राहु, राहु को वैसे भी पराक्रम भाव में कारक माना गया है और यहां पर बैठ करके जातक को पराक्रमी बनाएंगे। जातक का मन बहुत भटकने वाला होगा, पर फिर भी जातक पराक्रमी होगा। छोटे भाई बहनों के साथ संबंध खराब हो सकता है, पराक्रम का श्रेष्ठ लाभ न मिले। लेकिन यहां पर एक बात आपको बताना चाहता हूं, गुरु की राशि में बैठे हैं तो गुरुवत स्वरूप बनाएंगे। अब जरा देखिए इस चीज को कि लग्न का स्वामी शनि और राहु जाकर के बैठे गुरु की राशि में, स्वरूप उन्होंने गुरुवत बना लिया और अगर शुभ ग्रहों की दृष्टि इन पर पड़ी तो फिर जातक को पराक्रमी तो बनाएंगे ही, नाते रिश्तेदार, पास पड़ोसी, छोटे भाई बहन, सबसे सुख दिलाने वाले, दाम्पत्य का सुख दिलाने वाले, भाग्य का सुख दिलाने वाले और साथ ही साथ लाभ की स्थिति सदैव जीवन काल में बहुत श्रेष्ठ होगी। बड़े भाई बहनों का सुख मिलेगा, पिता का सहयोग मिलेगा, जातक धार्मिक प्रवृत्ति का होगा, दाम्पत्य जीवन श्रेष्ठ, पार्टनर से लाभ जातक को सदैव मिलता रहे। गुरु अच्छी स्थिति में हुए और शुभ ग्रहों की दृष्टि यहां पर पड़ी तो, लेकिन अगर गुरु कमजोर हुए, गुरु छठवें आठवें बारहवें भाव में हुए, गुरु अंश बल से कमजोर हुए, तब क्या होगा? तो उस अवस्था में तृतीय भाव से संबंधित सुख की जगह परेशानियां जातक के जीवन काल में आने लगेंगी। उसे बहुत ज्यादा प्रयत्न करना पड़ेगा, संघर्ष करना पड़ेगा और संघर्षों के बाद भी वो श्रेष्ठ परिणाम नहीं ले आ पाएगा जो उसे मिलना चाहिए। दाम्पत्य भाव पर पड़ने वाली दृष्टि दाम्पत्य जीवन को कमजोर करेगी, तो भाग्य की राह में सदैव रोड़े अटकते रहेंगे। लाभ के मामले में सदैव जातक को परेशानी होगी। कमाए कमाना चाहेगा वो सौ रुपए तो हाथ में आएंगे चालीस रुपए, मेहनत करेगा वो सौ रुपए का तो लेकर के लौटेगा चालीस से पचास रुपए। मतलब कि पचास जो मेहनत है उसके पचास रुपए का वो कहां गया पता नहीं, यानी अथक परिश्रम के बाद रिजल्ट थोड़ा कमजोर। गुरु की स्थिति तय करेगी, क्योंकि फिर से दोहरा दूं, इस लग्न में राहु बहुत कारक हैं, तो जहां वो अकारक कहे जा रहे हैं वहां भी वो बहुत श्रेष्ठ परिणाम देंगे। बस ये देखना है कि यहां पर बैठे राहु पर दृष्टि किसकी पड़ रही है। और एक बात सदैव याद रखिएगा कि परिणाम इनके बुरे वाले सदैव कम होकर के आएंगे, अच्छे वाले ज्यादा आएंगे। यानी जब बारी अच्छाई की आएगी तो ज्यादा देखने को मिलेगा, बुराई की आएगी कम देखने को मिलेगा। सुख भाव में आइए, सीधी सी बात है, हमारी जन्म कुंडली का सबसे सबसे कोमल भाव है ये। वैसे ही जैसे मुंह में जीभ, जीभ सबसे कोमल है, वैसे ही मुझे लगता है कि कुंडली का ये और ये दो बहुत कोमल भाव है। इस भाव में आकर के बैठ जाएं, क्योंकि हमारा घर है ये, घर में आकर के बैठ जाएं राहु, मंगल की राशि में आकर के बैठेंगे तो मंगलवत स्वरूप बना लेंगे। इस लग्न में है तो कारक, जाकर के यहां बैठे हैं, कारकत्व तो इनका अब भी जारी है, लेकिन कुछ परेशानी। मंगल के समान स्वरूप बनाएंगे तो मंगल है कैसा? तो मंगल है चिड़चिड़ा, मंगल है क्रोधी, क्रोधी तो नहीं है, मंगल पराक्रमी है, मंगल ऊर्जा है, मंगल तेज है, लेकिन राहु है क्रोधी, राहु है छाया। तो मंगल से मिलेगा इतना, ये बना लेंगे इतना। मंगल क्रोध करता है इतना, राहु क्रोध कराएंगे इतना, क्योंकि ये छाया है, ये बढ़ जाएंगे और ज्यादा। फलस्वरूप घर में कलह का वातावरण, तनाव का वातावरण, पिता के साथ संबंधों को खराब कराएंगे, मां के सुखों में कमी लाएंगे, भूमि भवन वाहन के सुखों में कमी, अष्टम पर दृष्टि पड़ेगी, चोट चपेट एक्सीडेंट की घटनाओं को जन्म दिलाने वाले होंगे। वहीं दृष्टि पड़ेगी कर्म भाव पर तो कार्य क्षेत्र में परेशानी लाने वाले होंगे, बनता काम बिगड़ जाए ऐसी स्थिति उत्पन्न होगी, बेवजह की यात्राएं हो और धन व्यय हो। यह हुआ सामान्य इसका फलादेश। लेकिन अगर मान लिया जाए कि मंगल बलवान हुए, सुख भाव पर शुभ ग्रह जैसे चंद्रमा और गुरु शुक्र इत्यादि ग्रहों की दृष्टि पड़ रही हो, बुध की दृष्टि पड़ रही हो, तब, तब परिणाम थोड़ा अलग होगा और फिर राहु का कारकत्व जागृत हो जाएगा। हो सकता है जातक का स्वभाव, जातक के स्वभाव के कारण घर में कलह का वातावरण हो, लेकिन इसके बावजूद भूमि भवन वाहन का सुख, मां का सुख, हर प्रकार का सुख। अब यहां एक बात और आपको समझाना चाहता हूं कि राहु पर शुभ ग्रहों की दृष्टि पड़ जाएगी तो निसंदेह इनका जो प्रभाव है इस भाव से संबंधित वो बहुत श्रेष्ठ निकल करके आएगा। यानी आप खराब मत समझिए, फिर ये राहु अपनी दशा अंतर्दशा में, अब इनका जो मूल स्वभाव है, कोयले का स्वभाव है, जल रहा होगा तो तेज देगा, आप उस पर भोजन बना लीजिए, और धधक रहा होगा छू लेंगे तो हाथ जलाएगा वैसे, और अन्यथा न जल रहा हो तो हाथ काला करेगा। वो स्वभाव है उसका, उसे हम नहीं बदल सकते। लेकिन ये राहु यहां पर सर्वाधिक श्रेष्ठ फल प्रदायक बन जाएंगे। कब? जब शुभ ग्रहों की दृष्टि हो और मंगल भी अच्छी स्थिति में हो। लेकिन अगर शुभ ग्रहों की दृष्टि ना हो, वैसे भी किसी भाव में इस ज्योतिष के अब हम राहु केतु के बाद एकदम से इस सीरीज को, एक लंबे सीरीज को देख रहे हैं, तो यहां आप लोगों को एक बात याद रखनी चाहिए कि वैसे भी वो भाव बहुत श्रेष्ठ प्रभाव नहीं दे पाता जिस भाव पर शुभ ग्रहों की दृष्टि ना हो, या उस भाव से संबंधित भावपति पर, यानी मंगल की हम बात कर रहे हैं, इस भाव के स्वामी मंगल हैं, मंगल पर शुभ ग्रहों की दृष्टि ना हो, मंगल कहीं अच्छे भाव में ना बैठे हो, तो सीधी सी बात है उस भाव का प्रभाव ही कमजोर हो जाता है। तो जब भाव का प्रभाव कमजोर हो जाएगा तो वहां जो भी ग्रह आकर के बैठेगा वो श्रेष्ठ फल प्रदाता कहां बन पाएगा। तो यहां पर बैठे हैं राहु, और मंगल अच्छी स्थिति में तो अच्छा परिणाम, लेकिन मंगल अच्छी स्थिति में नहीं हुए, शुभ ग्रह की दृष्टि नहीं हुई तो कहते हैं यह भाव सो जाएगा। और भाव जब सो गया तो जातक को भूमि भवन वाहन का सुख ना मिले, घर में कलह का वातावरण रहे, मां का सुख कमजोर हो, मां के साथ कम संबंध कमजोर हो, फिर दृष्टि संबंध जहां जहां पड़े उससे संबंधित नुकसान हो। लेकिन मंगल अच्छी स्थिति में, शुभ ग्रह की दृष्टि अच्छी स्थिति में, तो चाहे वो भूमि भवन वाहन का सुख मिले, जातक का कॉमन सेंस जागृत हो, कार्यक्षेत्र में श्रेष्ठ सफलता, देश विदेश की यात्राएं करे, विदेश में जाकर के बस जाए। आइए कुंडली के पंचम भाव में, पंचम भाव में शुक्र की राशि में बैठे हैं, पापग्रह त्रिकोण में आकर के अत्यंत श्रेष्ठ फल प्रदायक हो जाते हैं। और उस अवस्था में यहां पंचम भाव में बैठे राहु जातकों को ज्ञान, संतान, हर सुख देने वाला होगा। अपना स्वभाव है राहु का तो वो भी देंगे। संतान है, संतति को, को लेकर के कुछ परेशानी है, संतति चिड़चिड़ा स्वभाव करती है, पढ़ने में मन नहीं लगाती। अगर बाल्यावस्था की कुंडली है तो बाल्यकाल में शिक्षा में दिक्कत उत्पन्न कर रहे हैं, मतभेद करा रहे हैं, चिड़चिड़ा बना रहे हैं, ये राहु का स्वभाव है। लेकिन यहां से राहु अच्छा जो परिणाम देंगे वो अच्छा परिणाम क्या होगा? तो अच्छा परिणाम होगा जातक बहुत बुद्धिमान होगा। कई बार ऐसे जातक कई भाषाओं के जानकार होते हैं। ऐसा जातक अपनी बुद्धिमत्ता से, अपने जुगाड़ूपने से हर वो काम हल कर देता है जो कोई आम आदमी नहीं कर सकता। भाग्य भाव पर दृष्टि पड़ेगी, भाग्य के लिए बहुत श्रेष्ठ होंगे, लाभ के लिए बहुत श्रेष्ठ होंगे और आपके व्यक्तित्व को अद्भुत बना देंगे। मैं कई बार कहता हूं कि अगर राहु पंचम में बलवान होकर के पड़े हो तो जातक का व्यक्तित्व कुछ इस प्रकार का होगा कि भले लोग पीठ पीछे कह दें कि भैया वो किसी को छोड़ता नहीं, लेकिन जरूरत पड़ने पर सब मजबूरन आते हैं, आना ही पड़ता है मजबूर होकर के, क्योंकि इससे बेहतर सहयोग कोई और कर नहीं सकता। षष्ठम भाव में आइए, षष्ठम भाव में बैठे राहु क्या करेंगे? अत्यंत श्रेष्ठ फल प्रदान करेंगे। क्यों? क्योंकि षष्ठम भाव रोग रिपूर्ण का है और यहां पर पापग्रह आकर के बैठ करके पाप प्रभाव को रोक देता है, पाप प्रभाव को रोक देता है। शुभ ग्रह भी यही करता है। अगर यहां पर कोई शुभ ग्रह आकर के बैठ जाए तो वो भी यही काम करता है, उस प्रभाव को रोकने का काम। लेकिन इस, इस पर, प्रकार, इस प्रयास में वो अपना जो प्रभाव है वो गंवा देता है। लेकिन पापग्रह क्या करता है कि उसके अंदर इतना पावर होता है कि अब पाप प्रभाव को रोक देता है और, और बलवान हो जाता है। तो यहां बैठे राहु शत्रुहंता बन जाएंगे। अब राहु का अपना स्वभाव है, शत्रुहंता बनने बनेंगे तो शत्रु तो चाहिए, किसके शत्रुहंता बनेंगे? तो पहले शत्रु देंगे, रोग को खत्म करेंगे तो पहले रोग तो चाहिए, तो पहले रोग देंगे, यानी समस्याएं देंगे और उसका समन भी करेंगे। कर्म भाव पर दृष्टि पड़ेगी तो कार्यक्षेत्र में सदैव परेशानी आए, लेकिन जातक इतना जुगाड़ू होगा, जातक इतना पैरवी वाला होगा, पहुंच वाला होगा कि उसको कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। व्यय भाव पर दृष्टि पड़ेगी, व्यय आधिक्य होगा जीवन काल में, लेकिन व्यय आधिक्य भी कैसा हो तो कई बार ऐसा जातक दिखावे के लिए धर्म इत्यादि के क्षेत्र में खूब दान पुण्य करता है, लेकिन दिखावे के कारण ही उसके समाज में उसका नाम बहुत जबरदस्त होता है। धन भाव पर दृष्टि पड़ेगी तो धन संचय वगैरह जीवन काल में खूब होगा। यानी यहां बैठे हैं राहु, बहुत श्रेष्ठ फल समझिए। अब मान लिया जाए कि बुध कमजोर हैं तब, या बुध अच्छे भाव में नहीं बैठे हैं तब, तो राहु अपना काम करेंगे, इस भाव से संबंधित जो प्रभाव है रोग रिपु ऋण को रोकने का, वो रोकेंगे। लेकिन इस भाव का भावपति ही कमजोर है तो सीधी सी बात है भाव कमजोर हो गया। अब भाव कमजोर हो गया और राहु ने छाया किसकी, राहु किसकी नकल कर रहे हैं? बुध की। तो जो खुद कमजोर की नकल कर रहा है तो कमजोर ही होगा। तो उस अवस्था में जातक के जीवन काल में रोग रिपु ऋण के कारण थोड़ी परेशानियां बनी रहेंगी। कार्य क्षेत्र में संघर्ष हो ज्यादा हो जाएगा, व्ययाधिक्य हो, धन संचयन में दिक्कत हो, वाणी कड़वी हो। आइए कुंडली के सप्तम भाव में, दाम्पत्य भाव में बैठे राहु। अब मैंने अभी भी बताया था कि कुंडली के दो कोमल भाव, ये दूसरा कोमल भाव है। यहां पर आकर के बैठ करके और वहां पर एक ऐसी राशि पड़ी हुई है तो चंद्रमा की राशि, चंद्रमा अत्यंत कोमल ग्रह, और कोमल ग्रह की राशि में आकर के बैठकर राहु स्वभाव तो जरूर ग्रहण कर लेंगे चंद्रमा का, लेकिन अगर शुभ ग्रह की दृष्टि नहीं हुई, एक बात। दूसरी बात, अगर कोई पापक ग्रह की भी दृष्टि नहीं हुई तो, तो उस अवस्था में कोई दिक्कत नहीं, पति पत्नी के बीच थोड़ा मतभेद होगा राहु के स्वभाव के कारण, लेकिन दाम्पत्य टूटेगा नहीं। अब अगर कहीं शुभ ग्रह की दृष्टि हो तो दाम्पत्य जीवन बहुत सुखद होगा, जातक का विवाह भी समय पर होगा, वैवाहिक जीवन बहुत सुखद होगा, दाम, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, उसमें कहीं कोई परेशानी नहीं। एक बात और आपको बता देता हूं कि यहां पर बैठे हैं राहु और पापग्रह की दृष्टि पड़ जाती है तब जाकर के दाम्पत्य जीवन खराब हो जाता है। लेकिन यही बात नहीं है, आपको देखना है दाम्पत्य का कारक किस अवस्था में है, चंद्रमा किस स्थिति में है। अगर चंद्रमा बलवान है तो दाम्पत्य जीवन का सुख मिलेगा। यहां बैठे राहु की दृष्टि लाभ भाव पर पड़ेगी, लाभ जीवन काल में सदैव बना रहेगा। लग्न पर दृष्टि बनेगी तो जातक के व्यक्तित्व को भव्य बनाएंगे, पराक्रम पर दृष्टि पड़ेगी तो जातक अपने पराक्रम से हर कुछ पा लेने वाला होगा। यानी कि सप्तम भाव में बैठे हैं राहु तो आपको एक शर्त बस याद रखनी है, क्या? चंद्रमा की स्थिति और इस भाव पर पड़ने वाले शुभ ग्रहों की दृष्टि और शुक्र की स्थिति। अगर पुरुष की कुंडली है तो शुक्र, स्त्री की कुंडली है तो शुक्र के साथ साथ गुरु को भी देखे। गुरु अगर ये ग्रह ठीक हैं तो आप राहु से बिल्कुल मत डरिए, ये नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। अब आ जाइए कुंडली के अष्टम भाव में, यहां पर आकर के बैठे हैं राहु तो क्या होगा? तो ये मृत्यु का भाव, लेकिन असल में ये आयु का भाव है। चूंकि ये भाग्य का व्यय कर देता है, इसलिए इस भाव को मारक भाव कहा गया। सूर्य की राशि में आकर के बैठे हैं, सूर्य के मित्र नहीं है, फलस्वरूप यहां बैठ करके कष्ट प्रदायक बनेंगे राहु। जीवन काल में कष्ट देंगे। कितना कष्ट, कितना कष्ट देंगे? तो जातक को आकस्मिक चोट चपेट दुर्घटना की स्थिति बनाएंगे। कितनी दुर्घटना, क्या जानलेवा हो सकती है? नहीं, जानलेवा तब होगी जब और किसी विच्छेदात्मक ग्रह की दृष्टि पड़ रही हो, जैसे मंगल इत्यादि पाप और पाप ग्रहों की दृष्टि पड़ रही हो, तब जाकर के यह जानलेवा हो जाए, चोट चपेट दुर्घटना भयावह हो जाए, आम स्थितियों में नहीं। अब हमें देखना है सूर्य कहां है। अगर आपकी कुंडली में सूर्य बलवान हुए तो क्या ये राहु तब भी नुकसान देंगे? जी कष्ट तो देंगे। क्यों? क्योंकि वो जहां जाकर के बैठे हैं इस भाव में सूर्य की राशि पड़ी है, सूर्य आत्मा का कारक है, वहां जाकर के राहु बैठ गए आत्मा की कारक की राशि में बैठकर आत्मा के कारक का के समान स्वरूप तो बना लिया, लेकिन वहाँ बैठ करके परेशान, अब भ्रम पैदा करेंगे। तो भ्रम कैसा पैदा करेंगे? तो जातक के जीवन काल में तकलीफ उत्पन्न होने लगेगी। कई बार भ्रमात्मक रोग होना, कई बार स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियाँ लगातार बने रहना, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। यहाँ और यहाँ इन दो भावों में राहु केतु का संबंध जातक को भ्रामक रोग अवश्य देता है। और भ्रामक रोग क्या, इसे आम शब्दों में कहा जाता है किसी ने कुछ कर दिया। अब इसे ज्योतिषीय दृष्टिकोण से कहें तो भ्रामक आप कह सकते हैं राहु के कारण हो रहा है, बाकी कहेंगे कि किसी ने कुछ कर दिया, यह भ्रम है। असल में राहु यहाँ भ्रम उत्पन्न करते हैं, होता कुछ नहीं, क्योंकि कभी भी जाँच जाकर के कराइए रोग कोई नहीं निकलता, जातक बस परेशान रहता है। अब सूर्य अच्छी स्थिति में हुए तो यहाँ पर बैठे राहु नुकसान नहीं करेंगे, वरन जातक को गुप्त विद्याओं का ज्ञाता बना देंगे, आकस्मिक धन लाभ कराने वाले होंगे, पुरातत्व से जातक को लाभ मिल जाएगा। यहाँ बैठे राहु की दृष्टि व्यय भाव पर पड़ेगी तो व्ययाधिक जीवन काल में होता रहेगा, व्यय होगा, लेकिन गुरु की राशि वहाँ पर बनी हुई है तो व्यय भी जातक का व्यर्थ का नहीं होगा। हमेशा याद रखिए कि किसी ग्रह की दृष्टि किसी भाव पर पड़ रही हो, किसी ग्रह की दृष्टि किसी भाव पर पड़ रही हो, तो उस भाव पर जो ग्रह दृष्टि डालेगा अपना संपूर्ण प्रभाव नहीं दे पाएगा अगर उस भाव का भावपति बलवान हो। मान लिया जाए मेरा घर है, मेरे घर पर कोई दृष्टि डाले और मैं खुद बहुत मजबूत हूँ, कोई दृष्टि डाले, कोई बुरी दृष्टि डाले, लेकिन मैं, मैं बहुत मजबूत हूँ, तो हो सकता है उसकी बुरी दृष्टि के कारण थोड़े देर तक के लिए मैं भी मानसिक अशांति में आ जाऊँगा, लेकिन मेरा घर जब मजबूत है, मैं जब मजबूत हूँ, डाले दृष्टि क्या कर लेगा, मैं भी मजबूत हूँ। तो यह हमेशा याद रखिए कि किसी ग्रह की दृष्टि किसी भाव पर पड़े तो सदैव कूद कर इस फैसले पर नहीं आ जाना कि बुरा ही होगा। ये देखिए कि जिस पर दृष्टि पड़ रही है उस भाव का भावपति कैसा है, अगर वो मजबूत है तो निसंदेह ये ग्रह अपना भय उत्पन्न करेगा। पापग्रह है तो भय उत्पन्न करेगा, लेकिन वो भावपति भी मजबूत है तो उस भय से वो डरेगा नहीं, समस्या नहीं आएगी, नहीं समस्या उत्पन्न नहीं होगी। तो यहाँ पर दृष्टि पड़ेगी तो व्यय होगा, और व्यय कैसा होगा? तो गुरु अगर व्यय भाव के मालिक हैं तो जातक अध्ययन में अच्छी चीजों पर, धर्म पर इत्यादि पर व्यय करेगा, वो व्यय गलत नहीं होगा। राहु की दृष्टि पड़ेगी धन संचयन भाव पर, धन संचयन खूब कराएँगे जातक को। शनि, शनि के भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं, मैं ये तब बता रहा हूँ जब सूर्य अच्छी स्थिति में हुए, और साथ ही साथ भूमि भवन वाहन सुख पर दृष्टि पड़ करके भूमि भवन वाहन का सुख जातक को प्राप्त होगा। लेकिन अगर सूर्य कमजोर होते हैं तो कष्ट होगा, इस बात के लिए तैयार रहिए। यहाँ पर बैठे राहु अष्टम भाव में बैठ करके कष्ट जीवन काल में देंगे, नाना प्रकार की परेशानियाँ, कोर्ट कचहरी का चक्कर, व्ययाधिक्य, धन संचय न होने देना, कुटुंब का सहयोग न मिले, भूमि भवन वाहन के सुखों में कमी, मां के स्वास्थ्य में कमी, घर में कलह तनाव का वातावरण। आइए कुंडली के भाग्य भाव में, राहु कुंडली के भाग्य भाव में हो, कहना ही क्या, आप सबसे बड़े भाग्यवान बन जाएँगे, क्योंकि बुध की राशि में आकर के बैठे और बुध कुमार ग्रह है।
किस अवस्था में है यह जानना बहुत जरूरी है। अगर बुध कमजोर भी हुआ, अगर बुध कमजोर भी हुए तब भी आपको ये राहु फल तो अच्छा ही देंगे। आप फल के मामले में मत घबराइए। लेकिन अगर कहीं बुध बहुत अच्छे हुए तो आप यूं समझ लीजिए कि आपका मुख्य ग्रह राहु बन जाएगा और आप आजीवन राहु का रत्न धारण गोमेद करिए और आजीवन इससे लाभ लीजिए। यहां बैठे राहु के पास अगर अंश बल हुआ, 12 से 18 अंश के बीच हुए, तो कहना ही नहीं, आपका मुख्य ग्रह राहु ही हुआ। और यहां बैठे राहु की दृष्टि जो लग्न पर पड़ेगी तो आपके व्यक्तित्व को भव्य नहीं उच्च कोटि का राजनीतिज्ञ बना देंगे, समाज में मान सम्मान पद प्रतिष्ठा। और जब आप बढ़ेंगे तो लोग आंख फाड़ करके देखेंगे कि इतना कैसे ये राहु करा सकते हैं। यहां बैठे राहु की दृष्टि पराक्रम भाव पर पड़ेगी, जबरदस्त पराक्रम कराने वाले, और ज्ञान भाव पर दृष्टि पड़ेगी तो ज्ञान के मामले में कहना ही क्या, ज्ञान और संतान सभी सुखों को देने वाले होंगे। बुध कमजोर भी होते हैं तब भी आप अच्छा रिजल्ट समझिए। दसम भाव में आइए, शुक्र की राशि में आकर के बैठे हैं, क्या रिजल्ट करेंगे? तो सीधी सी बात है, शुक्र की राशि में आकर के दसम भाव में दशमस्थ राहु अत्यंत बली हो जाता है और उस अवस्था में जातक को उच्च कोटि का राजनीतिज्ञ बना देगा। अगर शनि बलवान आपकी कुंडली में हुए, शुक्र के पास बलाबल हुआ, सूर्य बला बलवान हुए, तो सामान्य नहीं कोई बड़ा मंत्री इत्यादि तक का पद आप अपने जीवन काल में अवश्य हासिल कर लेंगे। यहां बैठे शुक्र की दृष्टि धन भाव पर पड़ेगी, जबरदस्त धन संचय। गरीब परिवार में जन्म लेकर जन्म लेकर के भी जातक महाधनी होगा। राहु की दृष्टि भूमि भवन वाहन सुख पर संपूर्ण सुख, और षष्ठम भाव पर रोग रिपूर्ण जीवन काल में आएंगे, बिगाड़ कुछ नहीं पाएंगे। लाभ भाव में आइए, लाभ भाव में आकर के बैठे हैं राहु, तब क्या फल देंगे? जबरदस्त लाभ के लिए तो ये जबरदस्त है, क्योंकि पापग्रह वहां जाकर के बहुत श्रेष्ठ फल प्रदायक बन जाता है। मंगल की राशि में बैठे हैं, सीधी सी बात है, मंगलवत स्वरूप बना लेंगे, मित्र नहीं है, इसीलिए आपको यह देखना होगा कि मंगल किस अवस्था में है। अगर मंगल मंगल कर रहे हैं तब तो समझ लीजिए कि राहु आपसे मंगल कराएंगे, और उस अवस्था में जीवन काल में पैसे के चलते आपको सर नहीं झुकाना पड़ेगा। कहां से आएंगे पैसे? आएंगे चाहे जहां से आए, आएंगे ही आएंगे। और ऊपर से अगर राहु का बलाबल हुआ, अंश बल अच्छा हुआ, 12 से 18 अंशों के बीच हुए, यानी युवा अवस्था का राहु हुआ, तो फिर आप मत पूछिए, जीवन भर ये राहु पैसों को लेकर के कोई बात नहीं, सोचना ही नहीं। यहां बैठे राहु की दृष्टि पड़ेगी पराक्रम पर, तो ये सारे सब कुछ जो आप प्राप्त करेंगे अपनी पराक्रम से प्राप्त करेंगे। ज्ञान और संतान के सुखों में कोई कमी नहीं, दाम्पत्य जीवन में कोई कमी नहीं। लेकिन मंगल कमजोर हो जाए तब लाभ तो तब भी होगा, लाभ तब भी होगा, लाभ में कोई चिंता नहीं, क्योंकि इस लग्न में राहु कारक है, मंगल की राशि में जाकर के बैठा है तो राह में रोड़े अटकेंगे, लाभ की राह में रोड़े अटकेंगे, थोड़ी दिक्कत होगी, थोड़ी परेशानी होगी। आना चाहिए था 20, हो सकता है आएगा 18, दो कम हो जाएगा। वहीं बड़े भाई बहनों के साथ संबंध कमजोर कराएंगे, छोटे भाई बहनों से भी संबंध कमजोर कराएंगे। कब हो रहा है ये? जब मंगल किसी अच्छे भाव में नहीं बैठे हैं, किसी शुभ ग्रह से राहु दृष्ट नहीं है, तब की मैं बात कर रहा हूं। ज्ञान और संतान के सुखों में कमी हो जाएगी, दाम्पत्य जीवन में परेशानी हो जाएगी, दाम्पत्य टूटेगा नहीं। टूटेगा कब? जब किसी और पापग्रह की दृष्टि हो।
मंगल कमजोर हुए तब, लेकिन लाभ तो तब भी मिलेगा। यहां आइए, बारहवें भाव में आकर के बैठ जाए राहु, तब क्या होगा? गुरु की राशि में आकर के बैठे हैं, पहले तो गुरुवत बन जाएंगे, छाया ग्रह है, गुरु की राशि में बैठा है तो और बड़ा करेगा। फिर से समझिए, और बड़ा करने का काम करेगा। और बड़ा क्या करेगा? और बड़ा क्या करेगा? तो जातक की सोच ऊंची कर देगा, मोक्ष, मुक्ति। हमेशा वो कुछ आध्यात्म से जुड़ करके सोचने वाला होगा, हमेशा दूर की सोचने वाला होगा। यानी ये खराब मत समझिए, बहुत अच्छा है। खराब कब? खराब कब? जब गुरु कमजोर हो जाए, यानी ये भाव ही कमजोर पड़ जाए, भावपति ही कमजोर पड़ जाए, तब ये राहु अच्छा फल नहीं देगा। उदाहरणार्थ, कोई बहुत अच्छा व्यक्ति है, कोई बहुत अच्छा व्यक्ति है और एक बुरा व्यक्ति उसकी राज्य में आता है, वहां उसकी राज्य में आकर के देखता है कि हर जगह अमन चैन शांति। हो सकता है एक आध बार वो प्रयास करे दाल गलाने का कि इस राज्य में बुराई फैला दो, लेकिन तब तक कामयाब नहीं हो सकता जब तक उस राज्य का राजा कमजोर न पड़ रहा हो। अगर उस राज्य का राजा मजबूत हो तो बुरा व्यक्ति आकर के वहां बुराई नहीं फैला सकता। यानी गुरु का मजबूत होना बहुत जरूरी है। अगर गुरु मजबूत हुए अथवा, अथवा वो राज्य तो कई बार कमजोर पड़ जा रहा है, राज्य का राजा कमजोर पड़ जा रहे हैं के चलते राज्य कमजोर पड़ जा रहा है, लेकिन उस पर अच्छे लोगों की दृष्टि है जो सदैव उस राज्य को बढ़ाना चाहते हैं, यानी शुभ ग्रह, तो भी उस राज्य से संबंधित कोई समस्या निकल करके कोई एक ग्रह कभी नहीं ला सकता। इसका सदैव आप ध्यान रखिएगा, इससे डरने की कोई जरूरत नहीं। यहां बैठे राहु भूमि भवन वाहन सुखों को देने वाले हों, रोग रिपुर्ण से रक्षा करने वाले हों, अष्टम पर दृष्टि डाल करके आयु नहीं लेंगे, चोट चपेट की घटना हो लेकिन नुकसान कोई ज्यादा कभी ना हो। गुरु कमजोर हो जाते हैं, शुभ ग्रह की दृष्टि नहीं होती तो यह व्यय भाव है, और व्यय भाव होने के कारण यह नुकसान करेगा। क्या नुकसान करेगा? क्या नुकसान करेगा? यह लग्न का व्यय करता तो क्या नुकसान करेगा ये? तो ये कहीं ना कहीं नुकसान करेगा। जीवन काल में देखा जाए तो उस अवस्था में जातक के पास धन का अभाव होना, कोर्ट कचहरी का चक्कर लगे रहना, बेवजह के लफड़ों में पड़े रहना, स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी हो, भूमि भवन वाहन के सुखों में कमी हो, और, और क्या होगा, रोग रिपूर्ण जीवन काल में बने रहेंगे, चोट चपेट एक्सीडेंट की घटना, आयु की कमी हो जाना, ऐसी स्थिति बनी रहेगी। ये कब हुआ? जब गुरु कमजोर हुए और किसी शुभ ग्रह की दृष्टि इस भाव पर नहीं पड़ी तब। तो प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर के मीन लग, अ, मीन राशि पर्यंत, माफ करिएगा, अ, मकर लग्न के बारहों भाव में rahu ka prabhaw. आज मैंने कुछ विशेष बातें आप लोगों को बताई कि किसी भाव में कोई पापग्रह बैठा हुआ है तो इसलिए मत डर जाइए कि वो भाव कमजोर हो गया, हमें उसका बुरा परिणाम मिलेगा, बल्कि ये देखिए कि उस भाव का भावपति मजबूत है क्या। अगर उस भाव का भावपति मजबूत है, उस भाव पर शुभ ग्रह की दृष्टि है, तो आप निश्चिंत हो जाइए, कोई समस्या नहीं। इस लग्न के जातक राहु के रत्न गोमेद को धारण कर सकते हैं। बस ये देखिए राहु कहां बैठे हैं, किस अंश पर बैठे हैं। अगर अंश बल है और अच्छे भाव में बैठे हैं, मित्र राशि में बैठे हैं, बड़े प्रेम से राहु का रत्न धारण करिए और आजीवन raahu se labh उठाइए। आज के लिए बस इतना ही। कल पुनः हाजिर होऊंगा। सबसे पहले तो प्रातःकाल आप लोगों को जगाने, आपके पूरे दिन का हाल बताने, यानी राशिफल लेकर के, और साथ ही साथ फिर शाम को इस समय हाजिर होऊंगा और तब आपको मैं बताऊंगा कुंभ लग्न और राशि के जातकों के लिए rahu ka prabhaw. आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।